अल्ला सुभानों ताला हमें अच्छे रास्ते पे लेके आते हैं उसी को सजदा सजदे की तौफिक देता है जो अल्ला को पसंद असलाम वालेकुम एवरीवन वैलकम बैक टू माई नीव लॉग तो मैं अप लोगों से कुछ बात शेयर कर रही हूँ कि जैसे ये वीडियो द नहीं नहीरों से कुछ पड़ते थे बाकीव लेकीशा है आप लोगों को मैं बता दू के अगर बी बाद में हम नमाज पढ़ेंगे, नहीं काम से कहो, पहले नमाज फिर बाद में काम, क्योंकि जब हम नमाज पढ़ेंगे, अलला से दुआ करेंगे, तब जाके हमारे मुश्किल आसान होगी, हमारा काम असान होगा, तो सबसे पहले हमको नमाज पढ़नी चाहिए, तो मैं आप तो मुझे ऐसा लगता है कब अजनाँ होगी, कब में नमाज पढ़ू, ऐसा लगता है, डिन अप लोग पाच वक्त की नमाज पढ़ो, और सिर्फ ऑज़ पाफ वक्ती नमाज पढ़ो, बजना दोसरे दीन पे आपको नमाज के लिए कोड़े करेंगा, अगर हम गलत रास्ते पर चल रहे हैं तो आप लोगो को प्टया आप लोगो को क्योंकि मैं पहले नमाज नहीं पढ़ती थी पच्छाख़ की नहीं पढ़ती थी हाँ लेकिन जबसे मैंने नमाज पढ़ी तो पता है ऐसा लगने लगा के मैं अल्ला ताला की दुआ पढ़ते रहूं मतलब मैं चलते फिर दरुक्षरी पढ़ू मैं कलमा पढ़ू, मैं वो वज्जात वज्जिया हो पढ़ लो मतलब फिर सुरह बक्रा हर नमाज के बाद पढ़ना चाहिए ये बहुत जरूरी है पता है इससे हमारी कब जिन्दगी कहा से कहा हो जाती ना पताने चाहिए अल्ला तेला हमको गलत रासे से दूर करता है तो अल एक ही साथ हम खाना नहीं हम एक लुकमा उठा के खाते हैं वैसि हम आइस्टे अच्छे रास्ते पर कड़ब लेकिन आप लो नमास पढ़ो पता है नमास से सारी जिन्दगी में जो भी परिशानिया नहीं होती है मैंने आजमाया है और अल्ला ने मुझे काम्याभी भी हासि जो अरे मीरा मुझे काम्या है तो हम चानल मॉनेटाइज हो गया है वो भी आप लोगों की वजय से ल recognised होता है अल्ला के बहुत्ता भी नहीं हिल सकता है यह तो हम जानते ही अगर अल्ला चाहता नहीं होता है पतलब ऐसा टाम नहीं करो अल्ला के रास्ते चलो पाचिन Gobierno पर तो इसा बात, में बएगा मैं आजलाओं से छम्टीमितल जोगी कहीं भी व्लॉग बनाओगी ना कहीं भी जाकी किदर भी घुमने जो तो इंशालला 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 कि मैं नमाज पढ़ने के लिए मुसल्ला भी साथ में रखूंगी नमाज के लिए डुपट्टा भी रखूंगी हर चीज साथ में रखूंगी ताकि मैं किदर नमाज को छोड़ना है नहीं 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 कि नमाज नहीं पढ़ा है नहीं कि आप लोगों से एक बात बता दो कि के अल्ला तल्या लाव को पर्माद आती है या फी आल्ला हम कोई गलत रास्ते प्रेंट्स देखे यहां पर चुई मुई का ज़ाड़ है कि अब की ज़िए जो शर्माता बहुत है यह देखे मैं हाथ लगाऊंगे वैसी मूर्जा जाएगा यह देखेए हैना यह देखिए ओ माइग गॉड्या यह देखिए अब सब्हें लगाए तुर्जा गया अच्छा लग रहे है एक गई देखिए ज़ग तरी अब लोगों को मैं बता दू हम लोग अगर गलत रास्ते पर जाते हैं तो अच्छे रास्ते पर लेके आते हैं हमारा दिल नमाज की तरफ और अल्ला उसी को सजदे की तौफीक देता है जो अल्ला को पसंद दे अल्ला मैं मेरा ऐसा कहना कि मैं नमाज पढ़ते हैं मैं बहुत पसंद रूँ ता इसलिए अल्ला मुझे सजदे की तौफीक देता है और मैं भी चाहती हूं कि आप लोग जो भी मेरी वीडियो देते अल्ला उन्हें भी नेकी के रास्ते पर चलाए सजदा कर सजदे की तौफ जैसे मैी अए कोकन में तो कोकन तो बहुत से बहुत से कोकन जानते हूंगे केरा कि तन अच्छा क्या है तो यहीं रहूँंगी लेकिन आप लोगों को में बता दूँ यही वज़ा है और सबस्धे अच्छी बाद यह हैं नमाज नहीं छोड़ोः मतलं हम लोग हम लोग पसंद है जो ल्ल्ल्ला को हर बात में शुकर आदा करता है जैसे हम ऊच्छा ने ढिला इसकुछ करता है तो अच्छा नंताव हमारे लुट सुच जो कुछ खता है तो लुट सुपानुव पसंद है हर बात में, अलहम्दल् escrito को woo, ऐस घया का शुकर आदा करो तो इस चीज का शुकर आदा करो विलने चीज का शुकर आदा करो एम पसंद वही चीज़ है कि तुम शुकर आदा करो इस पूला 2023 दरुशरी पढ़ा करो और बहुत सी आमल करती हुँ वही चीज आप लोगों से शेयर करती हुँ और इंशालला दुआ करो कि मैं भूस 기대 अभिध हम जो हमारी राष्चे जो गरल यह में पता है है और इससे हो और मेरे गाव में कही बडादे हैं हो 151 चलना है पार और बहुत से लोग बोलते हैं कि तुम्हारी शादी हो गई या ये नए शादी नहीं नहीं एक जलती नहीं लाइफ में कुछ करना शया एक सपना आप मेरे अम्मी्र को अपनी मुझे अगर आप लोग येकिन ना ettय साति रहे मिंलिये में थे चछा के सलिव तो सबढ़कोज जाए अ जित ब sleeएक अगर सब्सक्राइब आप लोग दूरे, जो हमें तया है असी प्रवर सब्सक्राइब कता है तु हमारा यकीन है कि तु हमारे सब्सक्राइब बॉल के बाद करो दरू शरीप बढ़ा करो बता है लोग देखे लिए अमाता है यकीन मानो यह चीज मैंने आजमाई हूं यही चीज है कि आप लोग भी थोड़ा अल्ला से दुआ करो नमाज पर तो चलिए बताईए इस वीडियो से आप लोगों ने क्या सीखा मैं तो कहूंगे आप लोगों ने सीखा कि नमाज हमारे जिन्दगी में बहुत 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 जरूरी है क्योंकि नमाज से सारी मुश्किलात होती है। नमाज बहुत से लोग पढ़ते हैं। लेकिन जब नमाज पढ़ते हो तो उसके नमाज में ळुदी भंगना चे़े हैं। वही बंदा पढ़े हैं। तो ऑगर हमें रौना नहीं आता है नौ तो अगर रोता हुआ मुँद्दा कि अल्ला को गिर गिराते हुए बंदे बहुत पसंदे तो इसलिए नमाज पढ़ेंगे ना तो दुआ करो क्योंकि दुआ ही तो है जो सारी जिंदगी का मसला हल करती है और अल्ला पर भरोसा करो ना के कोई चीज कोई ऐसा है कि यह नहीं हो पाएगा रहे कैसे नहीं हो है कि अल्ला मुझे गलत रास्ते से दूर रहा को अच्छे रास्ते पर लेके चलना पस यहीं चाहती हुए तो आप लोगोंने क्या सीखा है इस वाग में जरूर बताना जरूर सीखा होगा कि नमाज बहुत जिंदगी में बहुत जरूरी है तो वही आप लोग नमाज हमें दिन रात उटते बैठते पढ़ना चाहिए तो थैंक यू सो मच यहत्तर के व्लॉग देखने के लिए और उमीद है कि आप लोगो कोई पसन आया होगा और जरूर है कि नमाज आप जरूर करें इंशाला लाह सुबाने टाला अल्ला आपको नमाज की तौफीग दे है लाह अफीज अपना ख्याल रखना